Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए एक special topic statue of unity से related most important current affairs question लाया हूं। दोस्तों ये टॉपिक हाल ही में बहुत चर्चित रहा है, इसलिए इस टॉपिक से आगामी जो भी गवर्नमेंट एग्जाम होने वाले हैं आप समझ लीजिए कि दो से तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट श्योर पूछा जाएगा। तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने हैं दोस्तों स्टेच्यू ऑफ युनिटी से रिलेटेड करेन्ट अफेयर्स के सारे इस वीडियो में आपको कवर करूंगा। एक फैक्ट ये देखिए, तो आप यदि इस वीडियो को पूरा देख लेते हो आपका लगभग दो से तीन क्वेश्चन हर एग्जाम के लिए पक्का हो जाएगा। तो आप इस वीडियो को इग्नोर न करते हुए लास्ट तक देखें। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें इस वीडियो को। साथ ही साथ यदि आप चैनल पर पहली बार हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी जरूर ऑन कर लें ताकि आपको इसी तरह की डेली वीडियोज़ मिलती रहे। दोस्तों इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो Unacademy का लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें online study point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों वहाँ पे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आज का ये टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है, वीडियो अंत तक देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट आगामी एग्जाम से पूछा जाएगा। चलिए पहला क्वेश्चन है, स्टेच्यू ऑफ युनिटी किस महान व्यक्ति की प्रतिमा है? तो ये दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की, ठीक है, statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel ji की प्रतिमा है ये। अगला क्वेश्चन बनता है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल कौन थे? तो भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री तथा प्रथम गृह मंत्री थे, ठीक है, भारत के प्रथम गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री अपने दृढ़ इच्छा शक्ति नेतृत्व कौशल से छह स्वदेशी रियासतों का भारतीय संघ में विलय किया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, स्टेच्यू ऑफ युनिटी किस राज्य में स्थित है? यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यह गुजरात में, स्टेच्यू ऑफ युनिटी गुजरात में स्थित है। अगला क्वेश्चन निकल कर आता है, स्टेच्यू ऑफ युनिटी गुजरात के किस जिले में स्थित है? ये स्थित है नर्मदा में, ठीक है। इस क्वेश्चन आपसे यही हूबहू डिट्टो क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए एक एक क्वेश्चन आपको बिल्कुल रटा होना चाहिए। स्टेच्यू ऑफ युनिटी गुजरात के नर्मदा जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, statue of unity Sardar Sarovar बांध से कितना दूर स्थित है? तो 3.2 किलोमीटर दूर नर्मदा स्थित साधु बेट टापू पर स्थित, ठीक है, साधु बेट टापू पर स्थित है। स्टेच्यू ऑफ युनिटी का शिलान्यास कब किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, हंड्रेड परसेंट पूछा जा सकता है। इकतीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह को स्टेच्यू ऑफ युनिटी का शिलान्यास उद्घाटन किया गया। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्टेच्यू ऑफ युनिटी किस धातु से निर्मित है? दोस्तों स्टेच्यू ऑफ युनिटी निर्मित है कांस्य धातु से। किससे? कांस्य से। अगला क्वेश्चन भी बहुत महत्वपूर्ण है, स्टेच्यू ऑफ युनिटी प्रतिमा के शिल्पकार कौन थे? डिजाइनर थे राम बी सुतार, ठीक है, Ram B Sutar statue of unity प्रतिमा के शिल्पकार थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, स्टेच्यू ऑफ युनिटी की कुल ऊंचाई कितनी है? स्टेच्यू ऑफ युनिटी कुल ऊंचाई है 182 मीटर। दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा हो गई है, सबसे ऊंची स्टेच्यू ऑफ युनिटी कुल ऊंचाई 182 मीटर। स्टेच्यू ऑफ युनिटी का आधार सहित कुल ऊंचाई कितनी है? तो ये है 240 मीटर, ठीक है, आधार सहित कुल ऊंचाई है 240 मीटर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, स्टेच्यू ऑफ युनिटी को बनाने में कुल कितनी लागत आई है? तो आई है उनतीस सौ नवासी करोड़ रुपए। स्टेच्यू ऑफ युनिटी को बनाने में कुल लागत कितनी आई है? उनतीस सौ नवासी करोड़ रुपए। अगला क्वेश्चन है, स्टेच्यू ऑफ युनिटी को बनाने में कितना समय लगा है? तो दोस्तों स्टेच्यू ऑफ युनिटी को बनाने में लगभग तैंतीस महीने का समय लगा है, ठीक है, थर्टी थ्री मंथ्स।
स्टेच्यू ऑफ युनिटी का निर्माण किस कंपनी ने किया है? दोस्तों स्टेच्यू ऑफ युनिटी का निर्माण किया है लार्सन एंड टूब्रो कंपनी ने, ठीक है, लार्सन एंड टूब्रो कंपनी ने। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी को उद्घाटन कब किया गया? इकतीस अक्टूबर 2018 को, इकतीस अक्टूबर 2018 को किया है। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी का उद्घाटन किसने किया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है, ठीक है। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी का शिलान्यास उद्घाटन किसने किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। अगला क्वेश्चन है बहुत महत्वपूर्ण, स्टेच्यू ऑफ यूनिटी का उद्घाटन सरदार पटेल की किस जयंती के अवसर पर किया गया है? तो दोस्तों स्टेच्यू ऑफ unity Sardar Patel की 143वीं जयंती के अवसर पर किया गया है, ठीक है, 143वीं जयंती के अवसर पर। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी से पहले दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति किसकी थी? स्प्रिंग टेम्पल बुद्ध थी जो चीन में स्थित है। इसकी लंबाई थी, इसकी ऊंचाई थी 153 मीटर। अगला क्वेश्चन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म कब हुआ था? दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का जन्म हुआ था इकतीस अक्टूबर 1875 को, ठीक है, इकतीस अक्टूबर 1875 को। देखिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि भारत की आज़ादी के बाद प्रथम गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री थे और बारडोली सत्याग्रह का नेतृत्व कर रहे पटेल को पटेल को सफलता वहाँ पे सत्याग्रह की सफलता पर वहाँ की महिलाओं ने सरदार की उपाधि प्रदान की थी, ठीक है, सरदार की उपाधि। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? इकतीस अक्टूबर को नेशनल यूनिटी डे के रूप में मनाया जाता है। सरदार वल्लभ भाई वल्लभ भाई पटेल की जयंती के अवसर पर 2014 से मनाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, सरदार भारत का बिस्मार्क और लौह पुरुष किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को। यहाँ पे सरदार की उपाधि किसने दी थी? तो मैं आपको बताया सरदार की उपाधि प्रदान की थी बारडोली सत्याग्रह का नेतृत्व करे पटेल को। सत्याग्रह की सफलता पर वहाँ की महिलाओं ने जो सरदार की उपाधि प्रदान की थी, ठीक है। तो भारत का बिस्मार्क और लौह पुरुष किसे कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को। तो काफ़ी चर्चित रहे हैं ये, इसलिए ये क्वेश्चन आपको सारे क्वेश्चन रटे होने चाहिए, बिल्कुल आगामी एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन, सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत रत्न कब मिला था? दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत रत्न मिला था 1991 में, उन्नीस सौ इक्यानवे में मिला था, ठीक है। कब मिला था? उन्नीस सौ इक्यानवे में। देखिए दोस्तों इसके अलावा मैं आपको बता दूं सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म हुआ था इकतीस अक्टूबर अठारह सौ पचहत्तर को नाडियाड, तत्काल बम्बई प्रेसिडेंसी में, वर्तमान में गुजरात राज्य, ठीक है। तो ये आपको सारे फैक्ट याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आगामी सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों, इसको आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे। हमारा प्रयास कैसा लगा प्लीज़ कमेंट जरूर करेंगे मोटिवेट करने के लिए। साथ ही इस वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों, जितना यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, काफ़ी मेहनत लगती है। वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक व्हाट्सएप जितने भी ग्रुप है फटाफट। चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिए यदि आपने नहीं किया है। साथ में घंटी जो है बगल में उसको जरूर ऑन कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह की डेली वीडियोज़ मिलती रहे। दोस्तों आपको आगामी एग्जाम्स के लिए मेरी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको अपडेट मिलती रहेगी। Thanks a lot for watching. आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।